हेलो एवरीवन तो आज हम लोग एक कहानी करेंगे जिसका नाम है अनाज के दाने और इसको लिखा है चंद्रभान पी यादव ने। तो चलो देखते हैं कि क्या होता है हमारी कहानी में। अनाज के दानों में एक दिन अपने इतिहास को लेकर बहस छिड़ गई। सबसे पहले गेहूँ ने भारी भरकम आवाज़ में बोलना शुरू किया। इंसानों ने मेरे महत्व को पहचान कर मुझे ग्यारह हज़ार साल पहले उगाना शुरू किया। इससे पहले मैं अपनी मर्ज़ी से जहाँ तहाँ उगता था। हिंदुस्तानी उपमहाद्वीप में मेरे झुलसे हुए दाने मेहरगढ़ में मिलते हैं। ये दाने लगभग सात हज़ार साल पुराने होंगे। मैं सारे अनाजों में सबसे पुराना हूँ। चावल का दाना यानी धान गेहूँ की बात ख़त्म होते ही दहाड़ने लगा। मैं मूल रूप से हिंदुस्तानी अनाज हूँ। मेरे सबसे पुराने दाने उत्तर प्रदेश के कोल्डिवा और महागढ़ा से मिले हैं। ये दाने सात हज़ार साल से कम पुराने नहीं होंगे हाँ। अब दालों की बारी थी। अरहर ने कहा, चावल भाई, एक आप ही मूल हिंदुस्तानी अनाज नहीं हैं। हम लोग कहीं अमेरिका अमेरिका से नहीं आई हैं। हमारे भी सबसे पुराने दाने हिंदुस्तान में ही पाए गए हैं, गुफराकल, बुरझोम और चिरान जैसी जगहों से। गुफराकल और बुरझोम कश्मीर में स्थित हैं और चिरान बिहार में। निधि और गोलू अनाजों की इस बहस को सुन रहे थे। दोनों ने मिलकर अनाजों को डिब्बों में बंद कर दिया। इसके बाद उनसे संबंधित पुराने स्थानों का नाम एक पर्ची पर लिखकर डिब्बों के ऊपर चिपका दी। निधि के दिमाग में बार बार एक बात चुभ रही थी कि अनाजों से पहले भी तो इंसान था, उससे पहले वह क्या खाता था? उसने अपनी बात गोलू के सामने रखी। गोलू बोला, खेती की शुरुआत से पहले इंसान अपने भोजन के लिए जानवरों का शिकार करता था। फल, फूल, दाने, पौधे, पत्तियाँ एवं अंडे इत्यादि इकट्ठा करता था। इंसान ने फ़सलें उगाना आज से लगभग बारह हज़ार साल पहले शुरू किया। ये अनाज जो आपस में ऊपर बहस कर रहे थे, इनका अस्तित्व पहले भी था, परंतु उनके उगने पर इंसानों का नियंत्रण नहीं था। जैसे जानवरों को पालतू बनाया गया, वैसे ही इन पौधों को भी इंसान ने समय के साथ पालतू बनाया और इसी पालतू बनाने से खेती की शुरुआत हुई। तो ये थी हमारी आज की कहानी। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये कहानी बहुत पसंद आई होगी।